हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT ke bazar पर। दोस्तों, pnb के शेयर में आज कुछ खास तेज़ी नहीं थी, बट डेफिनेटली जिस हिसाब से पीएसयू बैंकिंग स्टॉक्स में, पीएसयू इंडेक्स में चार्ट पैटर्न बन रहा है, डेफिनेटली एक बड़ा ब्रेकआउट आपको इन सभी स्टॉक्स में आने वाले टाइम में देखने को मिल सकता है। प्लस दोस्तों एसबीआई के बहुत जल्द नतीजे आने वाला है। आई थिंक सो 2022 को 22 या फिर 20 तारीख को एसबीआई के रिजल्ट्स आउट होंगे। एंड डेफिनेटली ये जो पूरा महीना रहने वाला है वो पीएसयू स्टॉक्स के लिए काफ़ी बड़ा महीना रहने वाला है। सभी कंपनीज के इसमें कंपनीज जितनी भी पीएसयू कंपनीज हैं उनके नतीजे इस आपको क्वार्टर में आउट होते हुए देखने को मिलेंगे, इस मंथ में आउट होते हुए देखने को मिलेंगे। एंड डेफिनेटली जिस हिसाब से काउंटर्स ब्रेकआउट दे रहे हैं, डेफिनेटली सिक्सटी रुपीज़ बहुत जल्द आपको ये काउंटर आता हुआ देखने को मिलेगा। वहीं अगर अपन बात करें आज के दिन की, तो आज डेफिनेटली स्टार्टिंग में स्टॉक ने गिरावट से शुरुआत करी, बट रिकवरी करी, बट डेफिनेटली मार्केट में आज को इतना कोई खास मोमेंटम नहीं था। इवन आज बियर्स का बुल दबदबा रहता हुआ देखने को मिला है। वहीं अगर अपन बात करें लास्ट वन मंथ में साढ़े बारह परसेंट का अपटिक ये शेयर ऑलरेडी दे चुका है, बट डेफिनेटली हाइयर लेवल से अभी भी ये स्टॉक करेक्टेड है। लगभग दोस्तों सिक्सटी रुपीज़ के आसपास का इसका फिफ्टी वीक हाई है। एंड अगर अपन बात करें दोस्तों आज के मार्केट की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मिड कैप इंडेक्स 84 पॉइंट्स ऊपर था, बाकी पूरा आज मार्केट रेड में था। बैंक निफ्टी 40 पॉइंट नीचे बंद होता हुआ देखने को मिला है और निफ्टी पीएसयू बैंकिंग इंडेक्स एक प्रतिशत गिरता हुआ देखने को मिला है। जो पहले लगातार तेजी आपको इस इंडेक्स में होती हुई देखने को मिल रही थी, आज वो तेजी कहीं ना कहीं रुकती हुई देखने को मिली है। एंड अगर वॉल्यूम की बात करी जाए तो 31 मिलियन की वॉल्यूम दोस्तों आज pnb के काउंटर में आती हुई देखने को मिली है। एंड इंट्राडे में आप यहाँ पर देखिए 12 ब्लॉक डील्स इस काउंटर में आज के दिन हुई है और शॉर्ट बिल्डअप होता हुआ देखने को मिला है। और जब भी दोस्तों किसी काउंटर में शॉर्ट बिल्डअप होता है तो शॉर्ट कवरिंग के चांसेस जो है वो स्टॉक में जरूर बढ़ते हुए देखने को मिलते हैं। एंड अगर अपन करंटली देखें तो साढ़े पंद्रह प्रतिशत की करेक्शन पर आपको ये शेयर मिलता हुआ देखने को मिल रहा है अपने बावन हफ्तों के हाइस से। एंड अगर सेंटिमेंट्स की बात करें दोस्तों तो सेंटिमेंट्स यहाँ पर आप देख सकते हैं 89% लोग बुलिश है, 11% लोग बियरिश है। तो रिटेल सेंटीमीटर दोस्तों पॉजिटिविटी की तरफ इशारा कर रहा है। एंड अगर स्टॉक रेजिस्टेंस की बात करें तो मेजरली यहाँ पर आप देख सकते हैं तिरपन रुपये दस पैसे का रेजिस्टेंस है, तिरपन रुपये पैंतालीस पैसे का रेजिस्टेंस है। अगर ये दोनों रेजिस्टेंस दोस्तों कल के दिन स्टॉक में क्लियर होते हैं तो जरूर दोस्तों 55 तक का लक्ष्य कल के दिन आपको इस काउंटर में देखने को मिल सकता है। एंड चलिए दोस्तों अब चलते हैं स्टॉक के इंटरडे के चार्ट पर और कल के लॉन्ग टर्म के टारगेट्स पर चर्चा करते हैं। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर स्टॉक के चार्ट्स पर आ गया हूँ और यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं दोस्तों 2023 में लगभग दोस्तों अगर अपन बात करें, अम, 2022 की एंडिंग में, जी हाँ, स्टॉक ने हाई लगाया था यहाँ पर, यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं। फिर दोस्तों स्टॉक ने गिरावट करी एंड अभी स्टॉक तेजी कर रहा है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ पर एक वी शेप का रिकवरी पैटर्न जो है वो स्टॉक में बनता हुआ देखने को मिल रहा है। और जब भी ऐसे पैटर्न बनते हैं तो उसमें काफ़ी सारे मौके मिलते हुए देखने को मिलते हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं पहले लगातार शेयर गिरा, अब स्टॉक धीरे धीरे तेजी कर रहा है, तो ये काफ़ी अच्छा बात है। एंड अगर कंसोलिडेशन की बात करें तो लास्ट कुछ दिनों में डेफिनेटली स्टॉक में इतना कोई खास बड़ा मोमेंटम नहीं है। स्टॉक पचास पैसे बढ़ता है, पचास पैसे गिरता है, ज़्यादा बड़ा मोमेंट नहीं है। और डेफिनेटली जब भी ऐसा कुछ मोमेंट स्टॉक में होता है तो डेफिनेटली एक बड़ा ब्रेकआउट आपको देखने को मिलता है। और इस कंसोलिडेशन का जो ब्रेकआउट है वो डेफिनेटली दोस्तों पचपन रुपए के बाद आता हुआ देखने को मिलेगा।
एक बार अगर दोस्तों पचपन रुपये यहाँ पर अगर आप देखेंगे, आपको चार्ट पे बताऊँ तो यहाँ पर ये जो लेवल है फिफ्टी फाइव फिफ्टी सिक्स रुपीज़ का, ये लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर दोस्तों पचपन रुपये का लेवल आने वाले टाइम में स्टॉक ने क्लियर कर दिया तो ज़रूर दोस्तों पहला टारगेट सिक्सटी का, दूसरा टारगेट सिक्सटी टू का मिनिमम इस काउंटर में बनता हुआ देखने को मिलेगा। तो ज़रूर अगर आपके पास ये शेयर है तो आप पचास रुपये का स्टॉक में स्टॉप लॉस रखिए और हाइयर साइड पर मुझे लगता है कि एक बार पचपन का लेवल टूटा तो साठ तक के तो मिनिमम टारगेट आपको देखने को मिलेंगे। अब अगर लॉन्ग टर्म के टारगेट की बात करें तो लॉन्ग टर्म में डेफिनेटली कंपनी के नतीजों पर फोकस करना होगा। अगर कंपनी के नतीजे दोस्तों अच्छे आते हैं तो ज़रूर दोस्तों आप लॉन्ग टर्म में इस कंपनी को होल्ड कर सकते हो। और जिस हिसाब से कंपनी की बुक वैल्यू है, अगर मैं बुक वैल्यू की बात करूँ तो एटी टू रुपीज़ के आसपास आई थिंक इस कंपनी की बुक वैल्यू है। एंड अभी कंपनी फिफ्टी टू पर ट्रेड कर रही है, तो अपनी बुक वैल्यू के भी नीचे काउंटर ट्रेड कर रहा है। तो डेफिनेटली अगर रिजल्ट्स पॉजिटिव आते हैं, रिजल्ट्स अच्छे आते हैं, Q on Q growth, Y O Y growth अच्छी होती है, तो डेफिनेटली अपनी बुक वैल्यू तक भी ये शेयर जाने का दम डेफिनेटली रख सकता है। क्योंकि अगर आप देखेंगे इसके लॉन्ग टर्म के चार्ट्स तो दो हज़ार अट्ठारह में, दो हज़ार उन्नीस में, दो हज़ार ग्यारह में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देखिए दो सौ रुपये का भी आंकड़ा है, शेयर छू चुका है एंड करंटली पचास रुपए के लेवल्स पर ट्रेड कर रहा है। तो ये डेफिनेटली चांस है वेरी हाई कि अगर कंपनी के रिजल्ट अच्छे आते हैं, कंपनी की ग्रोथ फिर से होती है, तो ज़रूर दोस्तों प्रीवियस जो ट्रेजेक्टरी थी वो आपको ये शेयर छूकर दिखा सकता है। तो दोस्तों पर वीडियो, अगर वीडियो अच्छा हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करो दोस्तों। Thank you watching this video.